Friends, welcome back to our channel. आज के इस video में हम देखेंगे कि आपने pregnancy care in winters कैसे करना है। सर्दियों में आपकी pregnancy चल रही है तो आपने किस तरह से उसको केयर करना है, क्योंकि देखिए सर्दियों में बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है हमें एक्स्ट्रा केयर की, क्योंकि यहाँ पर विंटर जो सीज़न होता है बहुत सारे इन्फेक्शंस, आपको बहुत सारा हाइजीन मेंटेन करना होता है, बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है, क्योंकि अगर आपको सर्दी जुकाम होती है तो इसका डायरेक्ट इफ़ेक्ट आपके बेबी पर पड़ता है, तो आपके बेबी को प्रॉब्लम हो सकती है। उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए हम आज के video को देखेंगे कि आपने अपना ध्यान कैसे रखना है। pregnancy से जुड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक और दूसरों के साथ शेयर कीजिए। देखिए, जिस किसी की भी, जो कोई भी अभी pregnancy के हमारे winter season में है, जिसकी pregnancy चल रही है, तो फर्स्ट थिंग आपने, मैं हमेशा ही कहती हूँ कि pregnancy को कोई बीमारी नहीं समझना है। pregnancy अपने आप में एक बहुत ब्यूटीफुल जर्नी है। जो लेडीज़ उसको फील करती हैं उन्हें पता है कि वो कितनी ब्यूटीफुल जर्नी है। तो देखिए, आपने करना क्या है, आपने करना ये है, जैसे कि हम नॉर्मल डेज़ में जब विंटर आते हैं, जब pregnancy नहीं होती, तब क्या करते हैं, अंदर वुलन में हम कुछ इनर सूट पहनते हैं, उसके ऊपर से कपड़े पहनते हैं या डायरेक्ट उसको पहन लेते हैं। तो आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब आप pregnancy में होती है तो देखिए ये जो मौसम है इसमें क्या होगा, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है, आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा उसका मॉइस्चराइज़र कम हो जाता है। सर्दियों में जो ठंडी हवाएं हैं वो हमारी स्किन से मॉइस्चराइज़र को छीन लेती हैं, तो इसमें क्या होता है, सर्दियों में ज़्यादा आपको ईचिंग की प्रॉब्लम होती है, आपको ऐसा लगता है कि आपको खुजली ज़्यादा हो रही है। तो ये चीज़ को थोड़ा सा अवॉइड करना है, वो हम आगे बात करेंगे कैसे करना है। तो आप पहले कॉटन के क्लॉथ्स पहनेंगे, उसके ऊपर से आपने कुछ वुलन का पहनना है, तब पहनेंगे। सबसे पहले आपने कॉटन के कपड़ों का यूज़ करना है। सेकंड देखिए, आपने सर्दी में हाइजीन को बहुत मेंटेन रखना है। आप जब भी यूरिन पास करती हैं या कुछ भी, तो आपने ध्यान रखना है कि आप टिश्यू पेपर से उसको क्लीन करें अपने पार्ट्स को, और हाइजीन को बहुत ज़्यादा मेंटेन रखना है। ऐसा नहीं है तीन तीन चार चार दिन तक नहाना नहीं है, तो हाइजीन को मेंटेन रखना है। आपने ज़्यादा हाइजीन, नहाते तो हम सभी हैं, हमें पता है, वो एक मजाक था, हम सब नहाते हैं, लेकिन आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप सर्दियों के टाइम में ज़्यादा गर्म पानी का यूज़ नहीं करेंगी, आप हल्के गुनगुने पानी से नहाएंगी, इससे भी आपकी ईचिंग की प्रॉब्लम दूर होगी, हाइजीन तो मेंटेन होगा ही। नेक्स्ट देखिए, आपने जो बॉडी का जो मॉइस्चराइज़र सर्दियों में छिन रहा है, ये ठंडी हवाएं उसको ख़त्म कर रही हैं, तो आपने उसको कैसे यूज़ वापस लेना है, आपने मॉइस्चराइज़र का यूज़ करना है हमारी पूरी बॉडी पर। जब आप नहाते हैं आपकी बॉडी हल्का हल्का गीला होता है, मतलब पूरी तरह से उसको बिना सुखाए आपने अच्छे मॉइस्चराइज़र का यूज़ करना है, इससे भी आपकी ईचिंग की प्रॉब्लम कम होगी।
नेक्स्ट देखिए, इन सर्दी में आपने मॉर्निंग में आधा घंटा कम से कम सनबाथ लेना है, आपने धूप में बैठना है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सर्दियों में जब भी धूप आएगी आपका, अब तो सीज़न ऐसा हो जाएगा कि कभी धूप आएगी या नहीं, तो आपने जब भी धूप आती है उसमें आधा या एक घंटा भी आप बैठेंगे तो ये आपके लिए बेनिफिशियल है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने डिस्कस किए हैं। अगर किसी को कोई भी क्वेश्चन करना हो तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है, अब हमारे नेक्स्ट video में आपको उसका आंसर मिल जाएगा। Thank you.